आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
What is formed in the egg after fertilization? पूछा गया है कि फर्टिलाइजेशन के बाद एग जो है वो क्या फॉर्म करता है। तो आफ्टर फर्टिलाइजेशन क्या होता है कि एग जो है वो यहाँ पे स्पर्म से मेट करता है और फॉर्म करता है वन सेल जाइगोट को, और ये एकदम से फर्स्ट स्टेज होता है। फिर ये जाइगोट जो है वो day by day cell division करता है और जैसे जैसे सेल डिवीजन होता है वैसे वैसे इसका ग्रोथ दिखाई देता है। जहाँ पे जाइगोट जो कि वन सेल था वो यहाँ पे डिवाइड होके बनाता है टू सेल स्ट्रक्चर। फिर टू से ये हो जाता है माइटोसिस की वजह से फोर सेल, और उसके बाद, बाद होता है यहाँ पे मोरूला फॉर्मेशन जिसका टेन सेल्स जो है वो दिखाई देता है। फिर मोरूला जो है वो धीरे धीरे डिवाइड करने के बाद यहाँ पे ब्लास्टूला फॉर्म करता है, और ये ब्लास्टूला टाइम पे क्या होता है कि इम्प्लांटेशन जो है वो दिखाई देता है इन द यूटेरस। और जैसे ही ब्लास्टूला फॉर्म हो जाता है उसके बाद यहाँ पे, अम, गैस्ट्रूला का फॉर्मेशन दिखाई देता है, और ये गैस्ट्रूला का फॉर्मेशन जो है वो फिर धीरे धीरे मैच्योरेशन के तरफ जाता है, और इसके आगे जो भी यहाँ पे क्लीवेज फॉर्मेशंस होते हैं या फिर डिवीजन होते हैं वो in the form of embryo consider किया जाता है। तो यही चीज है जो कि यहाँ पे आफ्टर फर्टिलाइजेशन दिखाई देता है, जहाँ पे वन सेल स्टेज से हम पूरा एम्ब्रायो और फिर एक न्यू ऑफस्प्रिंग को प्रोड्यूस होते देख पाते हैं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।